दोस्तों नमस्कार मैं हूजय और आप देखें हैं जैस्तनियूज महाराष्ट में NCB की टीम ने एक बर फिर से एक बहुत ही बड़ा कदम उठाया है जिसके बारे मैं आपको इस वीडियो मताऊंगा लेकिन उससे पहले आप सभी को नए साल की बहुत-बहुत सुखकामना है जैसा कि अब ही अपडेट आ रहा है आप सब को बता दूँ कि ये जो अपडेट आ रही है वो NCB की तरफ से वो नवाब मलिक के सनिला समीर खान को लेकर है जैसा कि आप सब को पता होगा पिछले काफी टाइम से जो नवाब मलिक हैं वो लगातार NCB के उपर एक के बाद एक कई बड़े आरूप लगा रहे थे यहीं नहीं उनके दोरह ये भी दावा किया जा रहा है कि समीर खान के ऊपर जो भी आरूप लगाए गये NCB के दोरह जो भी उनकी तरफ से गिरफ तारी की गई थी वो पूरी तरह से जूट है उनको जो है फसाया जा रहा था अब इन ही सब चीजों के बीज में एक अपडेट आ रही है जहां पर बताया जा रहा है कि NCB की टीम ने सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खरटाया है वो भी समीर खान के जमानत याजिका के खिलाप में आपको बता दू कि कुछ टाइम पहले ही समीर खान को मुंबई हाई कोर्ट के दोरह जमानत दे दी गई थी और तब से वो जो है जेल से बाहर हैं उसके बाद एक के बाद एक समीर वान केड़े और NCB के ऊपर नवाब मलिक के दोरह कई बड़े एलिगेशन लगाए गए थे और अब जो है NCB की टीम ने एक बड़ा कदम उठाया है और उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में एक याजका दाखिल की है और इस याजका में उनके दोरह डिमांड की गई है कि समीर खान की जो बेल याजका है जो उसको जमानत दी गई है उसको खारिश कर दिया जाए और उसक की NCB की टीम जो है समीर खान को फिर से गिरबतार कर ले वाइदा वे अभी सुप्रीम कोर्ट के दोरह इस पर फैसला नहीं सुनाया गया है लेकिन अगर सुप्रीम कोर्ट के दोरह समीर खान को समीर खान की बेल याजका जो है उसको खारिश किया जाता है तो कहीं ने कहीं व पुछ कि समीर खान को फसाया है लेकिन अगर जो है सुप्रीम कोट इस याजगा खारिच करती है तो इस्शेती ये कन्फम हो जाएगा कि कुछ न कुछ NCB के पास में सबूत है और उसमें समीर खान कहीं न कहीं आरॉपी है इसी लिए जो है सुप्रीम कोर्ट ने उसकी बेल याज़का को खारिज की है अब देखते हैं आने वाले टाइम बे सुप्रीम कोर्ट इस पर क्या फैसला सुनाता है आपका क्या ओपिनियन है इस पर आप अपना ओपिनियन कमेंड बॉक्स हमता है और वीडियो को जाएच जाएदा सेयर करें